सुप्रभात class fourth subject Hindi book का नेम उत्सव। कल हम लोग पार्ट तीन ईदगाह पढ़ रहे थे, आज हम लोग उसके आगे का पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। आगे चले तो हलवाइयों की दुकानें शुरू हुई। दुकानों पर तरह तरह की मिठाइयाँ थालों में सजी रखी हैं। कुछ आगे चलने पर पुलिस लाइन आ गई। पुलिस लाइन का अर्थ होता है पुलिस के सिपाहियों का कार्यालय। कांस्टेबल परेड कर रहे हैं। दिन में परेड करते हैं, रात में पहरा देते हैं, नहीं तो चोरियाँ हो जाएँ। अब बस्ती घनी होने लगी थी। ईदगाह जाने वालों की टोलियाँ नज़र आने लगीं। लोग नए नए कीमती कपड़े पहने हुए थे। कोई इक्के तांगे पर सवार था तो कोई मोटर पर। बच्चों के लिए शहर की सभी चीज़ें अनोखी थीं, पर वे सब अपने में ही मस्त चले जा रहे थे। ईदगाह आ गई। ईदगाह के पक्के फर्श पर बिछी जाजिम पर रोज़ेदार नमाज़ पढ़ रहे थे। जाजिम का अर्थ होता है एक प्रकार की दरी। पश्चिम की ओर मुँह किए सब पंक्तियों में खड़े हैं। एक साथ झुकते हैं, एक साथ खड़े होते हैं। पीछे आने वाले पीछे की पंक्ति में खड़े होकर नमाज़ पढ़ने लगते हैं। नमाज़ का अर्थ होता है ईश्वर पूजा की एक विशेष विधि। यहाँ ना कोई धन देखता है ना पद। इस्लाम की निगाह में सब बराबर हैं। इस्लाम का अर्थ होता है पैगंबर मोहम्मद का चलाया हुआ धर्म और निगाह का अर्थ होता है दृष्टि। नमाज़ खत्म हो गई है, लोग आपस में गले मिल रहे हैं। अब बच्चे मिठाई और खिलौना की दुकानों पर धावा बोलते हैं। धावा का अर्थ होता है आक्रमण, यहाँ खाने के लिए भीड़ लगाना। गाँव से आए बच्चे भी पीछे नहीं रहना चाहते। दुकानों में तरह तरह के खिलौने हैं। सिपाही और गुजरिया, राजा और वकील, भिश्ती और धोबन। भिश्ती का अर्थ होता है पानी भरने वाला। साधु और सेठ सेठानी एक से बढ़कर एक सुंदर, मानो अब बोलना ही चाहते हैं। महमूद सिपाही लेता है और मोहसिन भिश्ती। नूरे को वकील पसंद आया और सिम्मी को धोबिन। मोहसिन कहता है, मेरा भिश्ती रोज़ सांझ सवेरे पानी दे जाएगा और मेरा सिपाही घर का पहरा देगा। कोई चोर आएगा तो फ़ौरन बंदूक से फायर कर देगा। महमूद बोला। फ़ौरन का अर्थ होता है तुरंत। और मेरा वकील खूब मुकदमे लड़ेगा। नूरे ने अपने वकील की ओर गर्व से देखा। और मेरी धोबिन कपड़े धोएगी। सिम्मी ने धोबिन के खिलौने पर हाथ फेरते हुए कहा। आज हम लोगों ने इतना पढ़ा है, हम लोग इसके आगे का कल पढ़ेंगे। आप लोग इसको रिवाइज़ करें। धन्यवाद।